Hey hello guys, welcome back. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो Larval Stages हम पढ़ने जा रहे हैं Fasciola का। इंपॉर्टेंट है आपका, आया हुआ है, ठीक है। तो Fasciola का पार्ट फोर है और सीक्वेंस आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Non-Chordata का लेक्चर नंबर ट्वेंटी नाइन चल रहा है। तो मैंने लगभग मतलब सीक्वेंस में ही चल रहा है हमारा पूरा सिलेबस जो नॉन कॉर्डेट में है। तो ये इसी के आप सीक्वेंस में देखेंगे पूरा समझ में आएगा आपको, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। इसके अलावा हमारी जेनेटिक्स की और एवोल्यूशन की और डेवलपमेंटल बायोलॉजी की, इन सब की प्लेलिस्ट भी चल रही है, ठीक है। तो वो भी आप देख सकते हैं। और अगर आपको कनेक्ट करना तो आप कनेक्ट कर सकते हैं। ये टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, ये आपके चैनल का लिंक है, ये इंस्टाग्राम की आईडी है और ये मेल आईडी है। तो जो भी आपको कन्वीनियंट लगे, जहाँ भी आप सवाल पूछना चाहते हैं, जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। आ, कोई झिझक मत रखो, जिस भी तरह का सवाल है पूछो, मैं कोशिश करूँगा सवाल के जवाब देने की। और कमेंट कर सकते हो, अगर कमेंट करना चाहते हो तो कमेंट करके सवाल पूछ सकते हो, ठीक है। चलो तो आज का जो लेक्चर हमारा वो शुरू करते हैं हम अपना। तो पिछली वीडियो में हमने देख लिया लाइफ साइकिल और जो Larval Stages थी कैसे कैसे हुई हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको यहाँ पे Larval Stages उनको डिटेल में पढ़ाता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन आया हुआ है तो दोबारा भी आ सकता है। तो Larval Stages in Fasciola, ठीक है। तो हमने लास्ट उसमें लेक्चर में देखा था कि पांच तरह के इसके पास लार्वा होते हैं। Miracidium larva, miracidium larva, then आपका sporocyst larva, sporocyst larva, then उसके बाद आपका था redia larva, redia larva, then आपके बाद सर्सेरिया लार्वा, एंड then आपका मेटासर्सेरिया लार्वा, ठीक है भाई। तो एक एक करके इन लार्वा को हम डिटेल में स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं मिरासिडियम लार्वा, मिरासिडियम लार्वा, ठीक है। तो ये लास्ट वीडियो अगर आपको याद हो तो मैंने उसमें बताया था आपको कि ये पहली लार्वल स्टेज होती है जो बॉडी से बाहर आती है, है ना। छोटा सा होता है बहुत ही, और ओवल और इलोंगेटेड शेप का होता है, और सिलिया इसमें पूरी बॉडी में सिलिया होता है, बस अपाइकल पार्ट को छोड़ के, ठीक है। तो एक काम करो, इसका बॉडी स्ट्रक्चर देखो पहले, एक डायग्राम देखो, उसके बाद मैं आपको इसको लिखवाऊंगा, ठीक है। तो डायग्राम देखो, तो ये देखेंगे आपका मिरासिडियम लार्वा, ठीक है। तो ये बाहर से कैसे दिखने में देखो, इसमें पहली लार्वल स्टेज होती है ना ये, तो देखो कैसा ओवल ओवल शेप का लग रहा है, ओवल है और थोड़ा सा इलोंगेटेड है और पूरी बॉडी में सिलिया है, ठीक है। बस ये अपाइकल पेपिला जो है यहाँ पे सिलिया नहीं होता थोड़ा सा, बाकी पूरी बॉडी में आपका सिलिया है, ठीक है। और देखो इसमें जो ये प्लेट्स है ना, ये पांच रो में अरेंज है, ठीक है। ये आपको इतना ज़रूरी नहीं है, इतना डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है, बस आप ये समझ लो कि यहाँ पर जो इसकी बॉडी है उसमें पांच रो हैं, ऐसे एक दो तीन चार और पाँच, ठीक है। तो पांच रो में आपका इक्कीस एपिडर्मल प्लेट है, ठीक है। तो देख रहे हो एक दो तीन छः ऊपर वाली में, छः इसमें, ठीक है, तीन इसमें थर्ड वाली में, फोर्थ वाली में चार है और पांचवी में आपका दो है, ठीक है। तो ऐसे आपका इक्कीस एपिडर्मल प्लेट होती है इसमें जो पांच रो में अरेंज होती है, ठीक है। तो बस इतना थोड़ा सा आपको देखना है।
बाकी डायग्राम बना लेना इसकी, और ये वाला इंपॉर्टेंट डायग्राम है, ठीक है, इस वाले को देखो। तो इसमें अगर आप देखो, बाहर से शुरू करते हैं, इसकी जो बॉडी वॉल है पहले वो देखो सबसे पहले, ठीक है। तो तीन लेयर होती हैं इसकी बॉडी वॉल में। सबसे बाहर वाली जो आप ये देख रहे हो, ये ब्राउन कलर की जो लाइन है जिस पे सिलिया निकले हुए हैं, इसको हम बोलते हैं एपिडर्मल प्लेट, ठीक है। तो ये मिरासिडियम लार्वा में होती है, और जब ये मिरासिडियम लार्वा में सिलिया है, क्योंकि ये तो फ्री स्विमिंग करेगा बॉडी से बाहर आने के बाद, जब तक इसको स्नेल नहीं मिल जाता, तो जैसे ही स्नेल की बॉडी में एंटर करता है, स्पोरोसिस स्टेज में जब ये एंटर करता है, तो ये वाली जो लेयर होती है वो लॉस कर जाती है और इसकी जगह आपका क्यूटिकल आ जाती है। बाकी अंदर दोनों लेयर सेम है। ये रेड कलर वाली देख रहे हो आप, इसको बोलते हैं सब एपिडर्मल मस्कुलेचर। क्या बोलते हैं? सब एपिडर्मल मस्कुलेचर। और इसके अंदर तीसरी वाली जो लेयर है आपकी, ये, ये जो बेसल सेल देख रहे हो आप, इसको बोलते हैं सब एपिथेलियल लेयर, ठीक है। तो ये तीन लेयर है। अगर मैं इसको जूम करके दिखाऊं आपको, तो जूम करके इसमें तीन लेयर है। सबसे बाहर वाली आपका एपिडर्मल लेयर, सॉरी क्या बोलते हैं, एपिडर्मल प्लेट, उसके बाद अंदर आपकी दूसरी वाली सब एपिडर्मल मस्कुलेचर, इसमें मसल्स होती हैं, सर्कुलर और लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती हैं, और सबसे अंदर वाली जो है ये वाली, इसको बोलते हैं सब एपिथेलियल, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद दूसरी चीज़ मैं आपको इसमें बताता हूँ। तो दूसरी दूसरी चीज़ ये है कि इसमें आप देखो ऊपर से देखो तो आप में इसमें अपाइकल पैपिला है जो अटैचमेंट में हेल्प करेगा स्नेल की बॉडी में, इसमें अपाइकल ग्लैंड है, और ये ब्लू कलर के देख रहे हो दो, ये आपके पेनिट्रेशन ग्लैंड है। तो ये पेनिट्रेट करने में जो सिक्रीशन करेंगे ना, वो पेनिट्रेशन में आपको इसको हेल्प करेंगे, ठीक है। बाकी ये आपका ब्रेन, ये पिंक कलर में देख रहे हो, ब्रेन और नर्व फाइबर्स है इसमें, और ये आई स्पॉट्स हैं ब्लैक कलर के, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ देख रहे हो आपके ये फ्लेम सेल्स हैं, प्रोटोनेफ्रिडिया, अभी तो एक ही है, और इन इनमें आपका एक्सक्रीटरी पोर है, ठीक है। तो एक ही एक्सक्रीटरी पोर है, उस एक्सक्रीटरी पोर के थ्रू ये काम चला रहे हैं, ठीक है भाई। और, और तो कुछ इसमें बचा नहीं है। हाँ, ये सेंटर में आप देख रहे हो, ये आपकी जर्म सेल्स हैं। जो जर्म सेल्स हैं वो आपकी ग्रुप में प्रेजेंट है, तो उसको हम जर्म बॉल बोल रहे हैं, ठीक है। तो दीज आर जर्म बॉल्स, है ना। तो ये आपका इस तरह का स्ट्रक्चर हो गया कुछ, आ, क्या बोलते हैं, मिरासिडियम लार्वा का, ठीक है भाई। तो मिरासिडियम लार्वा इतना, तो जैसे ये होस्ट की बॉडी में एंटर करेगा तो सीलिया लॉस्ट हो जाएंगे, और सीलिया लॉस्ट होने के बाद ये आपका स्पोरोसिस लार्वा में डेवलप हो जाएगी। और भी बहुत चीज़ें लॉस्ट होंगी, वो मैं आपको स्पोरोसिस में बताऊंगा, ठीक है। तो डायग्राम देख लिया आपने। अब देखो, this is first larval stage, first larval stage, ठीक है। तो इसकी अगर हम मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी देखें कि कैसा है ये, तो जो आपने डायग्राम में देखा है, तो इसमें हम लिख सकते हैं कि छोटा है, स्मॉल है, ओवल है, इलोंगेटेड है and highly ciliated, highly ciliated. पूरी बॉडी में सिलिया है, all, all around the body except apical papilla, ठीक है। अपाइकल पैपिला वाला जो पार्ट है वो नॉन सिलिएटेड है, ये वाला टॉप वाला, ठीक है, ये नॉन सिलिएटेड है क्योंकि अटैचमेंट के काम आता है। जब होस्ट की बॉडी से, स्नेल की बॉडी से अटैच करता है ना, तो यहीं से अटैच करता है, अपाइकल ग्लैंड और अपाइकल पैपिला से, ठीक है। तो ये तो एक बात हो गई। उसके अराउंड इसकी आपने बॉडी देखी होगी, इसकी बॉडी पूरी इक्कीस एपिडर्मल प्लेट्स हैं, ठीक है। तो जैसे इसकी बॉडी वॉल है आपका, तो बॉडी वॉल आपका इसकी तीन लेयर से मिलके बनी है। सबसे पहला आपका एपिडर्मल प्लेट है, एपिडर्मल प्लेट सबसे बाहर, ठीक है, सबसे बाहर मतलब cilia, cilia epidermal plate, epidermal plate के जस्ट अंदर आपने देखा होगा तो वहाँ पर था सब एपिथी, सब एपिडर्मल मस्कुलेचर, सब एपिडर्मल मस्कुलेचर, ठीक है। और उसमें भी आपने देखा होगा कि बाहर वाली सर्कुलर मसल्स हैं और अंदर वाली लॉन्गिट्यूडनल मसल्स हैं। देन इसके बाद तीसरा जो पार्ट है आपका वो आपका सब एपिथेलियल लेयर, सब एपिथेलियल लेयर, ठीक है। So the body wall of miracidium larva consist of three part, epidermal plate, sub epidermal musculatures and sub epithelial layer, ठीक है। तो ऐसे है। उसके बाद आपका आ, ये तो इसका बॉडी वॉल हो गया। मैं ये क्यों बताया क्योंकि अगले वाली जिस स्टेज जाएगी तो आपकी एपिडर्मल प्लेट जो है वो आपकी सिलिएटेड एपिडर्मल प्लेट जो है वो रिप्लेस होकर आपका इसकी जगह क्यूटिकल आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने आपको बताया। तो एक तो ये हो गया। और एंटीरियर पार्ट में इसका क्या है आपका अपाइकल पेपिला है, पेपिला है, अपाइकल ग्लैंड है, ठीक है, अपाइकल ग्लैंड है। उसके बाद आपका पेनिट्रेटिव ग्लैंड है, पेनिट्रेटिव ग्लैंड जिसकी हेल्प से पेनिट्रेट करेगा। और अगर अदर पार्ट में अदर स्ट्रक्चर देखें इसके पास क्या क्या और, और क्या क्या है इसके पास, तो आप बोलोगे सर हमने इसके पास प्रोटोनेफ्रीडिया भी देखा, प्रोटोनेफ्रीडिया फ्लेम सेल्स जिसको हम बोल रहे हैं, फ्लेम सेल्स, ठीक है। और इसके थ्रू एक एक्सक्रीटरी पोर भी देखा हमने, एक्सक्रीटरी पोर, ठीक है, एक्सक्रीटरी पोर है। अभी प्रोटोनेफ्रीडिया सिंगल है, अगली स्टेज में आएगी तो डिवाइड कर जाएगी, दो हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद इसके पास ब्रेन है, इसके पास नर्व फाइबर्स हैं, ठीक है, और इसके बाद दो आई स्पोर्ट्स हैं, ठीक है, इसके पास जर्म सेल्स है, है ना। और जो जर्म सेल्स हैं ग्रुप में प्रेजेंट है जिसको हम बोल रहे हैं जर्म बॉल, ठीक है। तो ये डायग्राम आपने देखा होगा। उसके अलावा जब after finding the suitable host, ये मैंने आपको लाइफ साइकिल में भी बताई थी ये बात कि जब सुटेबल होस्ट मिल जाता है तो फिर ये क्या करता है, अपाइकल पेपिला से अटैच करता है और बोरिंग मूवमेंट शुरू कर देता है, क्योंकि इसके पास पेनिट्रेटिव ग्लैंड प्रेजेंट है यहाँ पे, तो पेनिट्रेटिव ग्लैंड की वजह से हेल्प से ये पेनिट्रेट करता है और होस्ट की बॉडी में एंटर करने के बाद जो सिलिएटेड एपिडर्मिस होती है इसको ये शेड ऑफ कर देता है और जो होस्ट है, जो स्नेल है, उसकी बॉडी में एंटर करने के बाद उसके डाइजेस्टिव ग्लैंड में पहुंच जाता है और स्पोरोसिस लार्वा में डेवलप हो जाता है, ठीक है भाई। तो यही जो मैंने आपको बोला है लिख लो कि after finding suitable host miracidium larva attached to host with the apical papilla and perform boring movement, ठीक है, बोर करेगा। देन इट एंटर्स, एक सेकेंड इसका मैं, Enters the host body, मतलब स्नेल की body, and shed ciliated epithelium, ठीक है, सिलिएटेड एपिथेलियम, अ, शेड कर देगा। Then enters the host body, enters the host body की जगह आप लिख सकते हो enters the, uh, digestive gland of host, digestive gland of the host and shed epithelium, and then it develops into, develops into sporocyst larva, sporocyst larva, ठीक है। तो श-, जैसे सिलिएटेड एपिथेलियम को शेड करेगा वैसे इसकी जगह आपका क्यूटिकल आ जाएगी। तो वो हम अगला स्पोरोसिस्ट लार्वा पढ़ते हैं सेकंड, उसमें देखते हैं, ठीक है। तो सेकंड है आपका स्पोरोसिस्ट लार्वा, स्पोरोसिस्ट लार्वा। तो अगर आप स्पोरोसिस्ट लार्वा को देखेंगे तो बॉडी वॉल की अगर मैं बात करूँ तो बॉडी वॉल आपका सेम है, बस इसमें आपका क्यूटिकल आ जाएगी, cuticle in the place of ciliated epithelium, जो एपिथेलियम था उसकी जगह आपका क्यूटिकल आ जाएगी, बाकी आपका सब एपि-, सब एपिडर्मल मस्कुलेचर ऐसी रहेगा, सब एपिथेलियल लेयर सब ऐसी रहेगी, ठीक है। तो ये है। और जो पार्ट, अ, मेरिसीडियम में होता है, मिरासीडियम लार्वा में होता है, स्पोरोसिस में आते आते वो डिजनरेट हो जाता है। तो जो डिजनरेट पार्ट हो जाएंगे इसके अंदर वो भी लिखवा देता हूँ, अदर डिजेनरेटेड पार्ट, ठीक है। एक तो सिलिएटेड एपिथेलियम डिजनरेट हो गया, उसके अलावा पेनिट्रेशन ग्लैंड भी आपके डिजनरेट हो जाएंगे, क्योंकि पेनिट्रेशन ग्लैंड सिर्फ स्नेल की बॉडी में पेनिट्रेशन करने में हेल्प आएंगे। तो पेनिट्रेशन हो गया, अब इसकी इसके पास इसकी ज़रूरत नहीं है तो वो चले जाएंगे। देन आपके आई स्पॉट्स जो हैं वो भी चले जाएंगे, और अपाइकल पैपिला जो है आपका वो भी आपका गायब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अपाइकल पैपिला अटैचमेंट में काम कर रहा था, तो अटैच तो ये करके बोर करके अंदर आ ही चुका है, तो ये हो गया आपका, ठीक है। और जो प्रोटोनेफ्रीडिया है, जो प्रोटोनेफ्रीडिया था उसके अंदर ये आपका डिवाइड कर जाता है टू फ्लेम सेल्स में, ठीक है। जो फ्लेम सेल्स हैं आपकी वो दो में डिवाइड कर जाती है, लेकिन ओपनिंग जो है अभी भी एक ही है, एक ही एक्सक्रीटरी पोर है इसके पास, एक्सक्रीटरी पोर। चलो तो इसकी एक बार डायग्राम देख लो, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से। तो, अ, ये देखेंगे आप, दिस इज स्पोरोसिस लार्वा। तो स्पोरोसिस लार्वा में अगर आप देख पा रहे हैं तो बाहर आपका सिलिया नहीं है इसमें, ठीक है। तो जो बाहर वाली पर्पल कलर की जो लेयर है वो आपका क्यूटिकल है, ठीक है। सो एपिडर्मल, अ, जो सिलिएटेड एपिडर्मल है वो आपका, अ, रिप्लेस बाय द क्यूटिकल, बाकी दोनों अंदर ऐसी है। मसल लेयर ही ये है जो आपका सब एपिडर्मल थी, और इसके अंदर आपका तीसरी वाली आपकी ये है ही सब एपिथेलियम, ठीक है। तो ये आपका वैसी है, तो बॉडी वॉल तो ये हो गया। उसके बाद आपका इसमें अपाइकल ग्लैंड, अपाइकल सिलिया वो सब भी नहीं है, सब डिजनरेट हो गए आपके। पेनिट्रेशन ग्लैंड भी डिजनरेट हो गया, आई स्पॉट, ब्रेन, ब्रेन सब डिजनरेट हो गया इसमें, ठीक है। तो कुछ भी नहीं दिख रहा होगा आपको। अब इसमें आपको दिख क्या रहा है, इसमें आपको एक तो दिख रहा होगा जो ये फ्लेम सेल्स हैं ये दो हो गए, डिवीजन हो गया इनका, ठीक है। तो टू हो गए, लेकिन इनका जो एक्सक्रीटरी पोर है वो अभी भी कॉमन ही है। तो ऐसा नहीं है कि दो बन गए तो दो अलग अलग एक्सक्रीटरी पोर हो गए, नहीं, कॉमन एक्सक्रीटरी पोर है दोनों साइड। <clears throat> ठीक है भाई, तो ये आपका होगा प्रोटोनेफ्रीडिया वाला पार्ट। अब उसके बाद जो जर्म सेल्स थी, जो यहाँ पे आपका जो बॉल लाइक स्ट्रक्चर था जर्म सेल्स, अब उसमें डिवीजन होगा, रिपीटेड डिवीजन होगा, मल्टीपल डिवीजन होगा, और मल्टीपल डिवीजन होने के बाद ये आपका रेडियल लार्वा बनाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे वो ग्रुप ऑफ सेल्स नहीं है, सीधा आपका रेडियल लार्वा दिख रहा है। तो ये आपका जो रेड कलर का है, थोड़ा पर्पल कलर का है, इसको हम बोल रहे हैं ओल्डेस्ट रेडियल लार्वा, जो सबसे पहले बना होगा। जैसे जर्म सेल्स पड़ी है ना, ये ब्लू कलर की, ब्लू कह रहा हूँ, येलो कलर की जर्म सेल्स देख रहे हो, तो इन जर्म सेल्स से आपका ये रेडियल लार्वा का फॉर्मेशन होगा। जो पिछले वाली डायग्राम में रेड कलर की बॉल की शेप में थी, तो यहाँ पर जर्म सेल जो है वो आपका रेडियल लार्वा की फॉर्मेशन कराएंगे। और जो रेडियल लार्वा पुराना होता जाएगा उसको बोलेंगे ओल्डेस्ट, और जो आपका नया होगा उसको बोलेंगे आपका यंग रेडियल लार्वा। तो ये ब्लू कलर वाला यंग है, और ये यंग ओल्डेस्ट है, ये इससे थोड़ा पुराना है, और ये सबसे नया है। ठीक है, तो सबसे नया, उससे थोड़ा पुराना और सबसे पुराना। तो इस तरह से आपका ये, आ, आपका इसमें स्पोरोसिस लार्वा है। फिर अब क्या होगा, अब ये स्पोरोसिस की जो, एक सेकेंड बहुत ज़्यादा गंदा हो गया, मैं क्लियर करता हूँ। अब ये जो स्पोरोसिस की जो वॉल्स हैं आपका, ये जो वॉल है, ये सारी वॉल जो है वो आपकी रप्चर हो जाएगी, और ये रेडियल लार्वा जो है, जो भी रेडियल लार्वा है सब आपके बाहर आ जाएंगे। ठीक है, तो redial larva will come out, जो डाइजेस्टिव ग्लैंड है उसी में आपके बाहर आ जाएंगे। तो अब मैं आपको अगला रेडियल लार्वा में इसके बाद बताऊंगा। ठीक है, ठीक है, तो डायग्राम आपने देख ली। अब इसमें आपने देखा होगा जर्म सेल्स। ठीक है, तो जर्म सेल जो है आपका उसमें रिपीटेड डिवीजन होगा और वो रेडियल लार्वा बनाएंगे। So germ cells undergoes undergoes repeated division and form redia larva. ठीक है, मतलब पाँच से आठ रेडिया लार्वा जो है ये अपनी बॉडी के अंदर बना लेगा। ठीक है, तो जो आपने डायग्राम में देखा लाल कलर वाला वो आपका पुराना रेडियल लार्वा है, और जो ब्लू वाला है वो डेवलपिंग रेडियल लार्वा है। तो जर्म सेल्स में ऐसी डेवलपमेंट होता रहेगा, क्योंकि जर्म सेल्स आपका न्यू लाइफ प्रोवाइड कराते हैं, तो आपका इस तरह का प्रोसेस चलता रहेगा। ठीक है, तो जब रेडियल लार्वा इसमें पाँच सात डेवलप हो जाएंगे, फिर ये क्या करेंगे, स्पोरोसिस की जो वॉल होगी आपका, इसको रप्चर करके ये सारे बाहर आ जाएंगे आपके। ठीक है, तो अब मैं आपको रेडिया लार्वा के बारे में बताता हूँ। So next is redia larva, third वाला लार्वा। ठीक है, तो ये कैसा होता है आपका, ये इलोंगेटेड होता है और सिलेंड्रिकल होता है, इलोंगेटेड एंड सिलेंड्रिकल। ठीक है, और उसके बाद जो लार्वा बाहर आ गया, क्योंकि रप्चर करके आए, तो आप ये पॉइंट लिख लो कि रेडिया लार्वा कम्स आउट, कहानी पूरी कंटिन्यू रहनी चाहिए ना, comes out by rupture, rupturing sporocyst, sporocyst larva body wall. ठीक है, तो ये आपका बॉडी वॉल को रप्चर करके बाहर आ जाता है। ठीक है, तो अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखें तो एक बार स्ट्रक्चर डायग्राम देख लो, फिर मैं आपको स्ट्रक्चर लिखवाता हूँ इसका। तो ये आप रेडियल लार्वा देख रहे हैं। ठीक है, तो रेडियल लार्वा की डायग्राम पीछे में जो रेडियल लार्वा डेवलप हो रहे थे ब्लू कलर के, रेड कलर के, है ना, वो सब ये, तो उसी की एक डायग्राम है आपकी, है ना। तो रेडियल लार्वा कैसा इलोंगेटेड है, है ना, और सिलेंड्रिकल शेप में दिख रहा है आपको, और ये रप्चर करके आया है स्पोरोसिस की वॉल। ठीक है, तो इसकी बॉडी वॉल की अगर हम बात करें तो इसकी बॉडी वॉल भी सेम है, क्यूटिकल है बाहर, उसके बाद अंदर सेकंड वाली लेयर मसल्स हैं इसमें, लॉन्गिट्यूडनल सर्कुलर, और फिर सब एपिथेलियम है, तो वॉल तो इसकी भी है। अब यहाँ पर माउथ आ जाता है, तो ये आपका माउथ है, ये माउथ है आपका, यहाँ पे जो दिख रहा है ना ये डॉट आपको, ये माउथ है, ठीक है। तो यहाँ से इसका माउथ है, माउथ के बाद आपका फेरिंग्स है, ग्रीन कलर के फेरिंग्स दिख रहे होंगे, फेरेंजियल ग्लैंड प्रेजेंट है यहाँ पे। और उसके बाद आपका गट आ गया है, अभी पूरी तरह से इंटेस्टाइन नहीं बनी है बट गट का फॉर्मेशन हो चुका है। और यहाँ पर आप एक बर्थ पोर और देख रहे होंगे, तो इस बर्थ पोर के थ्रू इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर की कहानी मैं आपको बताता हूँ कि क्या होता है। इसमें समर के टाइम पे क्या करता है ये जो रेडियल लार्वा है, ये आपका सेकंड जनरेशन रेडियल लार्वा बनाता है, सेकंड जनरेशन रेडियल लार्वा, ठीक है, समर के टाइम पे, क्योंकि न्यूट्रिशन भर भर के इसको मिल रहा होता है, तो सेकंड जनरेशन लार्वा बनाता है समर के टाइम पे। और ये सेकंड जनरेशन लार्वा जब विंटर आती है तो डेवलप हो जाता है आपका सरसेरिया लार्वा में। किसमें डेवलप हो जाता है? सरसेरिया लार्वा में। तो ये आप देख रहे हो अंदर ये ऐसे, ये इस शेप का जो है ओवल और छोटी सी टेल निकली हुई ये, तो ये आपका सरसेरिया लार्वा है सब, ठीक है। तो सरसेरिया लार्वा का ये डेवलपमेंट विंटर में होता है, किससे? Second, second generation radial larva, ठीक है भाई, वो समर में बनता है। और उसके अलावा आपने देख लिया माउथ है, फेरिंग्स है, बर्थ पोर है, और कॉलर सेल्स देख रहे होंगे आप यहाँ पे। उसके अलावा इसमें जम, जो जम बॉल है इसकी, ठीक है, वो जम बॉल आपका ये देखो ये जम बॉल्स हैं, ये ब्लू कलर की जम बॉल्स पड़ी हुई हैं, तो इन जम बॉल से आपका, इन जम बॉल से ही आपका सेकंड जनरेशन रेडियल लार्वा बनता है और फिर वो फाइनली डेवलप हो जाता है सरसेरिया लार्वा में। तो एक डायग्राम आप इसकी बनाएंगे, ठीक है, ये डायग्राम ही इंपॉर्टेंट है। और प्रोटोनेफ्रीडिया तो आपको पता ही है, प्रोटोनेफ्रीडिया में थोड़े से और बढ़ जाएंगे, ब्रांचिंग होने लग गई, देखो धीरे धीरे कॉम्प्लेक्स प्रोटोनेफ्रीडिया स्ट्रक्चर बन रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो ये आपके डायग्राम में क्लियर कर देता हूँ, आप इस डायग्राम को बनाना, एग्जाम में बनानी पड़ेगी, तो ये डायग्राम आ रहा है, ठीक है। तो इसको बढ़िया से लेबलिंग के साथ आप डायग्राम बनाओ। चलो अगले पे देखते हैं, अब मतलब इसको लिखते हैं पहले। तो अगर आपने इसका स्ट्रक्चर देखा तो आपने देखा होगा कि एंटीरियर वाले पार्ट में अगर आप देखें तो एंटीरियर पार्ट में आपने देखा होगा इसके पास माउथ है, ठीक है, और माउथ के साथ साथ माउथ जो है वो आपका फेरिंग्स में ओपन हो रहा है, ठीक है। अभी डिटेल इंटेस्टाइन वगैरह नहीं आई है, अगली स्टेज में आ जाएगी, ठीक है। उसके अलावा माउथ तो है ही, कॉलर सेल्स भी हैं इसके पास, कॉलर सेल्स, ठीक है, जो रिंग फॉर्म में आपने देखा है ऐसे ऐसे रिंग फॉर्म में। उसके अलावा इसके पास बर्थ पोर भी है, ठीक है। तो बर्थ पोर के थ्रू ही आपके जो इसके अंदर डेवलपिंग लार्वा है, सरसेरिया लार्वा, वो आपके बाहर आएंगे, ठीक है भाई। तो ये आपका हो गया जो इंटीरियर पार्ट में हुआ। अब और इसमें फ्लेम सेल्स भी हैं, फ्लेम सेल्स तो हैं। अब ये ब्रांचिंग इनकी बढ़ती जा रही है क्योंकि पिछले वाले में आपकी दो थी, अब यहाँ पे क्या हो गया, ब्रांचिंग इंक्रीज्ड, ब्रांचिंग इंक्रीज मतलब हाईली ब्रांच्ड, बहुत सारी ब्रांच्ड हो गई, ठीक है। और फिर मैं फिर उसमें आपने देखा कि जब समर टाइम पे क्या होता है, इनका फेवरेबल टाइम होता है, तो नरिशमेंट फुल फॉर्म में इनको मिलता है, तो जो जम बॉल्स है आपकी उससे secondary second generation radial larva बनता है, ठीक है। तो आप ये लिख लो कि during summer Germ ball give rise to, give rise to second generation of redia larva, ठीक है। This second generation redia larva develops into the next larval stage in the winter season, ठीक है। So during winter, during winter this larval, this secondary stage larva develops into next larval stage and it is called cercaria larva. तो अब हम सर्सेरिया लार्वा तक पहुंच चुके हैं, ठीक है भाई। अब अगले पेज में मैं आपका सर्सेरिया दिखाता हूँ। चलो डायग्राम भी देख लो, उसके बाद डायग्राम के बाद सीधा मैं आपको समझा दूंगा इसको, ठीक है। This is cercaria larva. तो वो जो बर्थ पोर था उसमें रेडिया लार्वा में आपने देखा होगा यहाँ पे जो बर्थ पोर था, तो इस बर्थ पोर से ये जो है सारे सर्सेरिया लार्वा जो उसमें डेवलप, मतलब एक रेडिया लार्वा में लगभग बीस सर्सेरिया लार्वा होता है, तो ये धीरे धीरे जो है वो बाहर आ जाता है। तो अब देखो इसमें आपका अभी माउथ था उसके पास, अब माउथ के साथ साथ ओरल सकर भी आ गया, सेंटर में आपका माउथ है, ठीक है। तो ओरल सकर माउथ आ गया। अब उसके बाद मस्कुलर फेरिंग्स भी आ गया, अगर हम इसका बॉडी ईसोफेगस भी आ गया आपका, ठीक है। फिर आपका गट भी आ गया, तो ये आपका गट का फॉर्मेशन भी इसमें हो रहा है, ठीक है। तो इंटेस्टाइन बेसिकली बाइफिड इंटेस्टाइन जैसे अडल्ट में होती है ना, तो वैसी इसमें देखने को मिल रही है। तो एक तो ये हो गया आपका। उसके अलावा एसिटाबुलम भी आ गया इसमें अटैचमेंट के लिए, ठीक है। तो एसिटाबुलम है, बाकी जो फ्लेम सेल्स है, प्रोटोनेफ्रिडियन सेल्स है आपकी, वो और ब्रांचिंग हो रही है इसमें और ज़्यादा हो रही है। तो अब देखो ये जो प्रोटोनेफ्रिडियल सेल्स हैं आपका, ये ओपन हो रही है एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल्स में। तो ये आप देख रहे हो, ये एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल्स हैं आपके, ये जो आपके हैं, ठीक है, पिंक कलर के जो है ये एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल्स हैं, और ये एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल्स आपके कनेक्ट हो रहे हैं एक्सक्रीटरी वेसिकल से। फिर एक्सक्रीटरी वेसल के बाद आपके एक्सक्रीटरी डक्ट आती है, है ना, ये सब हम पढ़ चुके हैं जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है इसका। तो वैसे ही मतलब कुछ कुछ अडल्ट की तरफ लगने लगा है। उसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पे साइटोजीनस ग्लैंड सेल्स हैं, तो ये साइटोजीनस ग्लैंड सेल्स है रेड वाली, ये तो फ्लेम सेल्स हैं छोटी वाली, और ये बड़ी वाली जो है वो साइटोजीनस ग्लैंड सेल्स हैं, जो आपका सिस्ट का सिस्ट का सिक्रीशन करेंगे, क्योंकि ये सर्सेरिया लार्वा जो है ये आपका अपने अराउंड एक सिस्ट का फॉर्मेशन कर लेगा, जिसको हम फिर इसका नाम बन जाएगा मेटा सर्सेरिया लार्वा, ठीक है। और एक टेल इसमें प्रेजेंट है, तो टेल का क्या काम है, टेल आपका इसको मूवमेंट में हेल्प करेगी ना, क्योंकि जब ये बॉडी से बाहर आ जाएगा स्नेल की, तो इसको फ्री मूवमेंट कराना होगा जब तक ये प्लांट या ग्रास पे सेटल ना हो जाए, तो तब तक ये स्विम करेगा, और जैसे ही सेटल हो जाएगा फिर टेल जो है वो इसकी लॉस्ट हो जाएगी, और इतने पार्ट में आपका इसका सिस्टेशन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं क्लियर कर देता हूँ, आप ये डायग्राम बना लो अच्छे से बढ़िया से लेबलिंग के साथ, है ना, डायग्राम इंपॉर्टेंट है। तो सर्सेरिया लार्वा आपने देख लिया, इसके बारे में लिख लेते हैं, सर्सेरिया लार्वा, ठीक है। तो ये आपने देखा होगा कि ओवल कर रखा है, ओवल इन स्ट्रक्चर, प्लस इसके पास आपका एक टेल भी है, and also have a tail for swimming.
क्योंकि जब ये बॉडी की, होस्ट की बॉडी से बाहर आएगा तो कोई सुटेबल प्लेस मिले, जैसे घास वगैरह है, प्लांट वगैरह, तो वहाँ तक तो उसको तैर के जाना है ना, तो उसके लिए स्विमिंग के लिए टेल है। तो जैसे ही ये प्लांट वगैरह ढूंढ लेगा वैसे इसकी टेल लॉस्ट हो जाएगी और सिस्टेशन हो जाएगा इसका, ठीक है। तो ये लिख लो आपका कि second generation larva, second generation redia larva give rise to, give rise to cercaria larva, cercaria larva. और आप ऐसे बोल सकते हो कि एक, एक रेडिया लार्वा जो है उसमें लगभग आपके बीस सर्सेरिया लार्वा होते हैं, ठीक है। तो आप सोच लो कितना ज़्यादा प्रोडक्शन हो रहा है। Then these cercaria larva comes out, comes out through the, कहाँ से आएंगे, थ्रू दी बर्थ पोर, ठीक है, बर्थ पोर के थ्रू बाहर आ जाएंगे और स्नेल के डाइजेस्टिव ग्लैंड वगैरह में जो है सर्कुलेट करते रहेंगे। फिर आपने इसकी बॉडी वॉल देखी होगी, तो बॉडी वॉल में आपने देखा कि जो सिस्टोजीनस ग्लैंड है, है ना, वो सिस्ट सिक्रेट करने में काम आएंगे ना मेटासर्सेरिया में। तो आप लिख लो कि body wall have cystogenous gland cells, ठीक है, and these cystogenous gland cells secrete cyst for next larval stage, ठीक है। तो अगली लार्वल स्टेज के लिए सिस्ट सिक्रीट करेंगे, ठीक है भाई, इतना वेरी गुड। चलो तो अब इसके बॉडी स्ट्रक्चर जो है वो देख लो। तो देखेंगे अगर इंटीरियर वाले पार्ट में हम इसमें, तो एक ओरल सकर है, ओरल सकर देखा आपने, और उसमें आपका माउथ है, ओरल सकर के अराउंड ऐसे ओरल सकर है और इसके सेंटर में आपका माउथ है, ठीक है। तो माउथ है और माउथ से आपका फेरिंग्स भी निकल रहा है, फेरिंग्स से आपका इसोफेगस भी आ गया यहाँ पे, इसोफेगस, और इसोफेगस के बाद आपका बाइफिड इंटेस्टाइन जैसे अडल्ट में होती है वैसे ही आपका दोनों साइड, ऐसे आपने देखा डायग्राम में, ठीक है। तो दोनों साइड इंटेस्टाइन आ गई। उसके बाद आपका एसिटाबुलम भी आ गया इसमें, एसिटाबुलम फॉर अटैचमेंट, है ना। और जो फ्लेम सेल्स हैं आपका वो उसमें और ज़्यादा ग्रोथ हो गई और उसमें जो है बहुत सारे फ्लेम सेल जो है एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल के होते हुए एक्सक्रीटरी वेसिकल बना लेती हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसके बाद डिटेल वाला तो मैंने आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम में बताया है इसका, ठीक है। सो लेटरली, लेटरल वाले पार्ट में जो आपका ये वाला पार्ट है ना, so laterally numerous flame cells present and these open into a pair of excretory tubules, ठीक है। तो वो दो ट्यूब्यूल आते हैं और वो आके मिल जाते हैं, देन फॉर्म्स एक्सक्रीटरी वेसिकल, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया उसका बॉडी में। अब उसके बाद जो जर्म सेल्स हैं, so group of germ cells जो हैं ये आपका रूडिमेंट्री हो जाएंगे यहाँ पे, क्योंकि अब जो अगली जो अडल्ट जेनिटल स्टेज है ना आपकी, मतलब इसके बाद सर्सेरिया, मेटासर्सेरिया के बाद आपका अडल्ट बन जाएगा, तो अडल्ट स्टेज के लिए जो इसके बाद जर्म सेल्स होंगी वो रूडिमेंट्री हो जाएंगी, ठीक है। So they represents, represents rudiment of adult genital system, ठीक है, तो ये आपका हो गया सरसेरिया लार्वा। ठीक है, अब दो पॉइंट मेटासर्सेरिया के बारे में देख लेते हैं। अच्छा, ये भी लिख लो कि this cercaria larva comes out the body of snail and swims freely till it's finds a suitable habitat like grass और प्लांट। ठीक है, तो इसके बाद फिर मैं आपका मेटासर्सेरिया में लिखाता हूँ ये। तो वो एक पॉइंट लिख लो कि cercaria comes out of snail's body, snail's body and swims freely uh, till gets attached to the plants या grasses। ठीक है, after attachment it loses, it loses its tail and gets encapsulated। ठीक है, encapsulate हो गया, and gets encapsulated as metacercaria larva। ठीक है भाई, तो मेटासर्सेरिया लार्वा हो गया। तो एनकैप्सुलेशन कौन करवा रहा है यहाँ पे? वही जो साइटोजीनस ग्लैंड सेल्स इसके पास पड़ी हुई हैं वही करवा रही हैं। ठीक है, तो थोड़ा जो एनकैप्सुलेशन होगा थोड़ा थिक होगा, हार्ड होगा और वाइटिश कलर का होगा। ठीक है, तो इसके बाद आपका मेटासर्सेरिया लार्वा आ गया, मेटासर्सेरिया लार्वा। तो मेटासर्सेरिया लार्वा की डायग्राम देख लो पहले, उसके बाद मैं लिखवाता हूँ इसको। तो फाइनली हम आ गए आपका सर्सेरिया, मेटासर्सेरिया लार्वा। तो अब ये सर्सेरिया लार्वा है अंदर, इसकी टेल वेल लोस्ट हो गई, लोस्ट हो गई, तो इसने अपना जो है सिस्ट बना लिया। ये, ये जो आप देख रहे हो ना ब्राउन कलर का, ये सिस्ट है। तो इसका नाम अब बन गया मेटासर्सेरिया लार्वा, क्योंकि इसने सिस्ट का फॉर्मेशन कर लिया। ओके, तो अब इसमें देखो, इसमें भी सेम सब कुछ है, इंटेस्टाइन वही है, बाइफिड इंटेस्टाइन। अब ये मतलब जुवेनाइल फ्लूक बोल सकते हो आप इसको। ईसोफेगस है इसमें, फेरिंग्स है इसमें, सिस्ट वॉल तो ये है ही, ओरल सकर है इसमें, है ना, ओरल सकर के सेंटर में माउथ है जो पीछे वाले में भी था। उसके अलावा ये जो फ्लेम सेल्स है आपकी, फ्लेम सेल्स पूरी बॉडी में अब फैल गई हैं, एक्सक्रीटरी वेसिकल से कनेक्ट है, है ना, और एक्सक्रीटरी कनाल आ गई है। तो ये सब जो एक अडल्ट फ्लूक में होता है तो उसका ये जुवेनाइल फॉर्म है। तो ये सब स्ट्रक्चर्स हैं इसमें, इसको आप लेबल कर लेना। और फ्लेम सेल्स तो हैं इसमें लार्ज नंबर में। ठीक है, तो ये आपकी आ, हो गया आपका मेटासर्सेरिया लार्वा, राउंड स्ट्रक्चर का है। तो मेटासर्सेरिया लार्वा आपने देख लिया कैसा है, राउंडेड है स्ट्रक्चर में, राउंडेड इन स्ट्रक्चर। ठीक है, ये है, और इसके अराउंड आपका सिस्ट बना हुआ है। सिस्ट क्यों बनाया इसने? सिस्ट इसलिए बनाया कि भाई एक तो सिस्ट इसलिए बनाया क्योंकि बाहर रह रहा है, डेसिकेशन ना हो जाए। दूसरा रीज़न ये है कि अगर सिस्ट नहीं बनाता डायरेक्टली, अगर ये शिप की बॉडी में एंटर कर जाएगा तो इसकी जो वॉल है उसको डिजोल्व कर देगा ना शिप का बाइल जूस। लेकिन जब इस सिस्ट के साथ आपका एंटर करेगा तो सिस्ट का डिजोल्व होगा और ये बच जाएगा, और ये बच के आपका लिवर वाले पार्ट में पहुंच जाएगा। तो एक तरह से आपका जुवेनाइल फ्लूक बोल सकते हो आप इसको। ठीक है, और इसमें बहुत सारी फ्लेम सेल्स होती हैं, ये आपने देख लिया। तो बस यही लिख लो कि after entering the sheep body, sheep की बॉडी में कैसे एंटर किया, बाय ग्रेसिंग। ठीक है, ग्रेजिंग वगैरह करा ना शीप ने, तो ये एंटर कर गया। Cyst gets dissolve by gastric juice of sheep. ठीक है, तो ये आपका हो गया। देन, uh, इट रिप्रेजेंट्स मेटासर्सेरिया के बारे में, it represents, represents a juvenile fluke. ठीक है, तो जुवेनाइल फ्लूक को रिप्रेजेंट कर रहा है and has large number of flame cells, then gets, uh, matured and, uh, reaches the bile system. तो ये आपका बाइल सिस्टम में हमने इसको पहुंचा दिया। ठीक है, अब ये एडल्ट हो गया, बाइल सिस्टम पहुंच गया, हो गया। तो ये आपकी ला, जो Larval Stages होती हैं, इसमें Fasciola में, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ है एग्जाम में। सिर्फ ये आया था आपके डायग्राम बना दो अच्छे से बढ़िया सी, जो मैंने आपको डायग्राम जितनी भी दिखाई है उनको अच्छे से डायग्राम बना लो, लेबलिंग अच्छे से याद कर लो, और बस एक मैकेनिज्म दिमाग में होना चाहिए कि मतलब अगर टाइम बचता है तो डायग्राम के साथ, वैसे अगर उसने बोला है कि नो डिस्क्रिप्शन रिक्वायर्ड तो बिल्कुल मत लिखना, बट अगर नहीं बोला है और टाइम है तो लिख सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट मेन है डायग्राम, डायग्राम एंड लेबलिंग, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई, तो ये मैंने आपको पूरा समझा दिया कि इसके बाद क्या क्या हो रहा है। तो इस लेक्चर को यहीं पर एंड करते हैं। तो आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, क्योंकि मुझे मैसेजेस मिलते हैं कि सर ये पहले नहीं मिला, अभी मेरा मेंस का एग्ज़ाम है, मेरा इतना, अ, पार्ट नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। तो अगर आप शेयर करोगे अपने दोस्तों के साथ तो उनको हेल्प हो जाएगी थोड़ी सी, क्योंकि मुझे पता है बहुत प्रॉब्लम आती है बच्चों को, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। ठीक है, चलो तो एंड करते हैं। Thank you, bye.